हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे Sasikiran का एक बहुत ही अमेजिंग क्वीन सेक्रीफाइस जो कि उन्होंने खेला था इंडिया वर्सेस मंगोलिया के मैच में। उनके अपोनेंट थे Gan-Erdene जो कि वाइट पीसेस से खेल रहे थे, और कृष्णन Sasikiran जो कि इंडिया के एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड ग्रैंड मास्टर है। उन्होंने इंडिया को बहुत सारे ओलंपियाड और इंटरनेशनल इवेंट्स में रिप्रेजेंट किया है। वो खेल रहे थे ब्लैक पीसेस के साथ। ये क्वीन सेक्रीफाइस की खासियत ये है कि यूजुअली हम देखते हैं जितने भी क्वीन सेक्रीफाइस होते हैं वो most of the time attacking positions में होते हैं। मतलब एक प्लेयर क्वीन सेक्रीफाइस देता है सो that वो अपोनेंट के किंग को चेकमेट कर सके। बट ये जो क्वीन सेक्रीफाइस है ये Sasikiran जी ने फोर्ट्रेस क्रिएट करने के लिए दिया था, जो कि काफ़ी रेयरली देखने को मिलता है। तो हम देखेंगे कि इस क्वीन सेक्रीफाइस देके Sasikiran जी ने इंडिया टीम के लिए एक बहुमूल्य आधा पॉइंट कैसे स्कोर किया एक फोर्ट्रेस क्रिएट करके। सो, चलते हैं और गेम स्टडी करते हैं। सो गेम स्टार्ट हुआ E four, C five, knight F three, D six, D four, C D four, knight D four, knight F six, knight C three और ए सिक्स। तो Sasikiran जी नैशडॉर्फ सिसिलियन में माहिर है और उन्होंने काफ़ी गेम्स खेले, उनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है नैशडॉर्फ सिसिलियन में। नाइट बी थ्री, तो उनके अपोनेंट ने थोड़ा साइड लाइन खेला है। So knight B three usually तभी खेलते हैं जब ब्लैक ई फाइव करता है, और ई फाइव के बाद नाइट बी थ्री बहुत कॉमन लाइन है, बट पहले ही नाइट बी थ्री चले जाना, तो इसके पीछे ये आइडिया है कि अगर ब्लैक अभी ई फाइव करेगा तो white immediately bishop G five करेगा और वो डी फाइव स्क्वायर के लिए अपना जो होल्ड है वो बढ़ाने का ट्राई करेगा। सो ओपनिंग से ही थोड़े सेटल्टीज़ है। नाइट बी थ्री पहले खेले तो ब्लैक जो है वो यूजुअली ई फाइव नहीं खेलेगा। सो नाइट बी थ्री के बाद Sasikiran ने खेला जी सिक्स। सो जी सिक्स खेलने के बाद ब्लैक जो है वो एक सिसिलियन ड्रैगन ओपनिंग के तरफ ट्रांसपोजिशन कर रहा है, बट थोड़ा सा डिफरेंस जो आ, देखने को मिलेगा इस पोजीशन में वो है कि ब्लैक ने मूव ए सिक्स खेला है और वाइट ने नाइट बी थ्री पे रखा हुआ है। ये दोनों मूव अगर नहीं है और जी सिक्स खेले तो नॉर्मल सिसिलियन ड्रैगन हो जाएगा, बट ये दोनों मूव्स का जो इंक्लूजन है ए सिक्स और नाइट बी थ्री, उसके वजह से ब्लैक के लिए ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि ए सिक्स मूव से अपन क्वीन साइड में एक्सपांड कर सकते हैं बी फाइव करके। सो ए सिक्स मूव ज़्यादा यूज़फुल है नाइट बी थ्री मूव से। सो ये फेवरेबल वर्जन हम कह सकते हैं ड्रैगन डिफेंस का, सिसिलियन ड्रैगन का ब्लैक के लिए। सो जी सिक्स के बाद वाइट ने खेला bishop E three, bishop G seven, F three. So ये नॉर्मल सेटअप है ड्रैगन स्ट्रक्चर के अगेंस्ट में वाइट का। एच फाइव ये एक इंटरेस्टिंग मूव है। गेम uh, के बाद Sasikiran जी ने बताया कि एफ थ्री के बाद वो कैसल करने का सोच रहे थे, बट उनको जी फोर एच फोर जो कि एक टिपिकल वे है वाइट का ब्लैक के किंग साइड पर अटैक करने का, वो थोड़ा उनको कंफर्टेबल नहीं लग रहा था। सो, इसीलिए एफ थ्री के बाद उन्होंने इमीडिएटली एच फाइव खेला और उन्होंने ये डिसाइड किया कि इमीडिएटली किंग साइड पे वो कैसल नहीं करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे और राइट मोमेंट पे फिर वो कैसल करने का सोच सकते हैं। सो एच फाइव करके फिलहाल उन्होंने वाइट का जो किंग साइड एक्सपांशन है जी फोर से वो रोक दिया है। एच फाइव के बाद वाइट खेले queen D two. So of course white try कर रहा है कि वो लॉन्ग कैसल करे और धीरे धीरे किंग साइड पे एक्सपांड करे। क्वीन डी टू के बाद knight D seven, bishop E two, B five. So हम देख सकते हैं कि दोनों ही प्लेयर्स नेक्स्ट अगले कुछ चालों में अपने पीसेस डेवलप कर रहे हैं। सो बी फाइव के बाद ऑफकोर्स ब्लैक का आइडिया है कि बिशप बी सेवन करे और रुक सी एट करे और सी फाइल से काउंटर प्ले लेने का प्रयास करे। Long castles, bishop B seven, king B one, rook C eight. So काफ़ी लॉजिकल और नॉर्मल मूव्स दोनों साइड खेल रहे हैं। Rook G one. So white अभी भी वेट कर रहा है कि ब्लैक जब भी कैसल करेगा so white immediately king side expansion शुरू करेगा, किंग साइड पे अटैक करना, प्ले करना शुरू करेगा। सो इसीलिए रुक जी वन पे रखा है सो that ji four के ब्रेक में हेल्प हो सके। Knight E five. So black का आइडिया नाइट सी फोर और दोनों में से एक बिशप एक्सचेंज कर लेगा, क्योंकि अगर बिशप इंटू सी फोर नहीं मारा नाइट सी फोर के बाद वाइट ने तो black knight into E three मार देगा, नाइट इंटू ये वाला बिशप मार देगा। सो वाइट ने खेला queen E one, queen C seven. So हम देख सकते हैं कि धीरे धीरे Sasikiran जी क्वीन साइड में अपना प्रेशर इंक्रीज करते जा रहे हैं। बिशप डी फोर और इधर आ, अभी भी ब्लैक के पास जो बेस्ट मूव था वो है शॉर्ट कैसल का। सो अभी काफ़ी टाइम तक उन्होंने शॉर्ट कैसल अवॉइड किया है और क्वीन साइड पे ज़्यादा फोकस किया, क्वीन साइड पे प्रेशर बनाने का पूरा प्रयास किया है और ये करेक्ट मोमेंट था कि वो इमीडिएटली शॉर्ट कैसल कर ले, क्योंकि अगर ज़्यादा देर और डिले किया तो पोजीशन ओपन हो सकती है, जिसके बाद किंग सेंटर में होना एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है। सो, इसीलिए शॉर्ट कैसल्स बेस्ट मूव था ब्लैक के लिए, बट उन्होंने खेला बी फोर। दिखने में दिखने में तो ये मूव काफ़ी अच्छी लगती है क्योंकि नाइट को अपन अटैक कर रहे हैं और हम देख सकते हैं कि नाइट अगर कहीं भी मूव करे तो queen into C two pawn मर आ, मर जाएगा वाइट का। और वही प्लान था Sasikiran जी का जब उन्होंने क्वीन सी सेवन खेला, बट इनफैक्ट ये मूव उतनी अच्छी नहीं है क्योंकि knight A four, queen into C two check, king A one जो कि गेम में हुआ। इसके बाद अभी ब्लैक को इनिशिएटिव फेस करना पड़ेगा वाइट के साइड से, क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख सकते हैं कि रुक सी वन एक सिंपल आइडिया है वाइट का, जिसके बाद क्वीन ब्लैक की क्वीन ट्रैप हो जाएगी। सो इसीलिए ब्लैक को सबसे पहले क्वीन को वापस लाना ज़रूरी है। क्वीन सी सेवन खेला Sasikiran जी ने। नाइट बी सिक्स, अभी नाइट बी सिक्स के जगह पे अगर वाइट सिंपली रुक सी वन करते, queen B eight, bishop into knight, pawn into bishop और क्वीन इंटू पॉन, जो कि एक बहुत ही सिंपल कंटिन्यूएशन है, सिंपल कैलकुलेशन है। अगर वो ये खेलते तो वाइट के पास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग एडवांटेज आ सकता था, स्ट्रॉन्ग इनिशिएटिव आ सकता था, क्योंकि मेन चीज़ हम देखें कि पोजीशन जो है वो ओपन हो रही है और ये ओपन पोजीशन में किंग सेंटर में होना एक बहुत ही बड़ा ड्रॉबैक है। किंग के ऊपर इमीडिएटली अटैक आ सकता है और ये पोजीशन में सबसे बड़ा माइनस पॉइंट जो है ब्लैक के लिए वो है कि वो इमीडिएटली कैसल नहीं कर सकते क्योंकि क्वीन इंटू पॉन मर जाएगा। सो फॉर एग्जाम्पल अगर कैसल किया तो क्वीन इंटू पॉन और वाइट एक क्लियर पॉन अप हो जाएंगे विदाउट एनी कंपनसेशन।
सो ये वाइट के लिए बहुत ज़्यादा एडवांटेज दिला सकता था, बट रुक सी वन के जगह पे Sasikiran के अपोनेंट ने खेला नाइट बी सिक्स, रुक पे अटैक है। सो ब्लैक ने सिंपली रुक बी एट करके रुक मूव कर लिया। एफ फोर, नाइट के ऊपर अटैक, और धीरे धीरे हम देख सकते हैं कि वाइट जो है उन्होंने एक पॉन सेक्रीफाइस दे दिया है और उनका पूरा फोकस है कि आ, कैसे भी करके पोजीशन को ओपन करे सो that ये जो किंग सेंटर में बैठा है ई एट पे उसके ऊपर प्रेशर बना सके। सो एफ फोर के बाद कैसल, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पीस सेक्रीफाइस है। अगर हम देखें कि सिंपल मूव्स हम खेले ब्लैक से, knight C six for example, अपना पीस बचा ले और बिशप पे भी अटैक करे, तो वाइट के पास एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मूव है नाइट डी फाइव, जिसके बाद क्वीन पे अटैक है, नाइट पे अटैक है, और अगर हम नाइट इंटू नाइट मारेंगे तो बिशप इंटू बिशप, अभी रुक पे अटैक है, सो रुक जी एट अगर खेले तो ई इंटू डी फाइव, अगर हम उनका बिशप मारे तो पॉन इंटू नाइट और वाइट एक पीस अप रहेंगे। सो ये क्लियर एडवांटेज है वाइट के लिए। सो, इसीलिए Sasikiran जी ने सही डिसीजन लिया प्रैक्टिकली कि कैसल कर ले, और कैसल करने के बाद F into E five, D into E five, तो अपने को पीस के लिए दो पॉन मिल चुके हैं, ब्लैक को पीस के लिए दो पॉन मिल चुके हैं, और तीसरा जो पॉन है ई फोर का वो भी मरने ही वाला है। सो ब्लैक को एक एक पीस के लिए तीन पॉन्स मिले हैं, जो कि एक डिसेंट कंपनसेशन है, और पोजीशन भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। सो, ये पोजीशन में वाइट ने खेला bishop C five, knight into pawn, rook D seven, queen C six और बिशप एफ थ्री। सो ये जो पूरा ये जो पोजीशन है ये पूरे गेम का एक बहुत ही क्रिटिकल पोजीशन है। मैं कहूँगा पूरे गेम का नहीं बट पूरे मैच का, इंडिया वर्सेस मंगोलिया मैच का एक बहुत ही क्रिटिकल पोजीशन था, क्योंकि बाकी के बोर्ड्स काफ़ी अनबैलेंस्ड पोजीशन में थे और मुझे लगता है कि ये मैच अगर हम टू टू से ड्रॉ कर लेते तो हम क्वार्टर फाइनल से सेमीफाइनल में एंटर कर जाते। सो Sasikiran जी को आ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना था इस पोजीशन में, क्योंकि वो थोड़ा अंडर प्रेशर है। हम देखेंगे कि वाइट के जितने भी पीसेज है most of the pieces active है। सो बिशप सी फाइव पे है, नाइट बी सिक्स पे है, रुक डी सेवन पे है, तीनों पीसेज एनिमी के टेरिटरी में है, और बिशप एफ थ्री पे जो बैठा है वो ये लॉन्ग डायगोनल पे बहुत ज़्यादा प्रेशर दे रहा है, स्पेशली नाइट ई फोर पे बहुत प्रेशर दे रहा है। सो वाइट की पीसेस काफ़ी एग्रेसिव पोजीशन में है और बहुत स्ट्रॉन्ग प्रेशर एग्जर्ट कर रहे हैं ब्लैक के पोजीशन पे। सो, ये सिचुएशन में दोनों के दोनों जो प्लेयर्स है वाइट और ब्लैक सेकंड्स में खेल रहे थे, और Sasikiran जी ने जो ये पोजीशन में डिसीजन लिया वो सच में काफ़ी काबिल तारीफ़ है, क्योंकि उन्होंने इस पोजीशन में क्वीन सेक्रीफाइस दिया नाइट इंटू बिशप मार के। सो, हम देखेंगे कि एक बहुत ही ब्यूटीफुल ये क्वीन सेक्रीफाइस है, क्योंकि bishop into queen, knight into B three check, A into B three और बिशप सी सिक्स।
तो ये फ़िलहाल जो पोजीशन बोर्ड पे आई है उसमें क्वीन के जगह पे, क्वीन के बदले में हमें कुछ ज़्यादा मटेरियल मिला नहीं है। हम अगर काउंट करें तो क्वीन के बदले में सिर्फ एक बिशप मिला है और तीन पॉन्स मिले, जो कि सफिशिएंट नहीं होता क्वीन के अगेंस्ट में फाइट करने के लिए। बट Sasikiran ने इधर बहुत ही एक्यूरेटली कैलकुलेशन किया है। अभी हम देखेंगे कि नाइट बी सिक्स वाला रुक से मर रहा है और रुक जो है डी सेवन का वो बिशप से मर रहा है। सो ये दोनों पीसेस बचाना वाइट के लिए इम्पॉसिबल है। वाइट ने ट्राई किया नाइट बचाने का क्वीन ई थ्री से, और अभी हम रुक नहीं मार सकते क्योंकि नाइट इंटू बिशप मारने के बाद फिर से हमारा एक रुक ज़रूर मरेगा, जिसके बाद पोजीशन सीधा माइनस हो जाएगा। सो Sasikiran ने रुक इंटू नाइट मारा है और अभी अगर क्वीन इंटू रुक मारेंगे तो बिशप इंटू डी सेवन, जिसके बाद मोर और लेस सिमिलर पोजीशन आएगा जो कि गेम में आया था। सो रुक सी सेवन खेला, रुक बी एट, ये रुक को सपोर्ट कर दिया और नेक्स्ट मूव हम बिशप हटाने के लिए रेडी है। Rook C one, bishop D five. इधर एक बेटर मूव था Sasikiran के लिए कि वो सीधा पॉन मार देते बिशप जी टू का और फिर next move bishop D five पे आके बैठ जाते। तो ये सिमिलर पोजीशन होता गेम के जैसा ही, बट इसमें एक्स्ट्रा पॉन अपने को जी का पॉन जो है वो मिल जाता। बट दोनों सेकंड्स में खेल रहे थे तो अंडरस्टैंडेबल है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो मिस्टेक हो गई। सो बिशप डी फाइव खेला ब्लैक ने, रुक ई सेवन और रुक बी फाइव। सो हम देखेंगे कि आ, इस पोजीशन में ब्लैक के पास दो बिशप्स है क्वीन के लिए और दो पॉन्स है, जो कि बैलेंस्ड पोजीशन हम कह सकते हैं, थोड़ा बहुत इधर उधर। बट ये जो दोनों बिशप्स है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल रखते हैं। फॉर एग्जांपल अभी रुक बी फाइव के बाद ब्लैक का सिंपल थ्रेट है rook A five check, king B one जाएगा और अगर ये जो बिशप है लाइट स्क्वायर का वो मैनेज कर जाए कि वो ये डायगोनल पे आ जाए तो किंग के वाइट के किंग के ऊपर और ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर सकता है। सो वाइट को भी इवन दो वो क्वीन अप है फिलहाल, उसको काफ़ी केयरफुल रहना ज़रूरी है। रुक सी फाइव खेला वाइट ने, rook into C five, queen into C five और बिशप इंटू बी थ्री। अभी फिर से दूसरा रुक आने के आने के लिए रेडी है। वाइट ने खेला रुक सी वन, आइडिया है रुक सी एट करके रुक एक्सचेंज करे, rook D eight, rook C eight, rook into C eight, queen into C eight और किंग एच सेवन। और अगर हम ये पोजीशन असेस करें सो काफ़ी अनबैलेंस्ड पोजीशन है। वाइट एक क्वीन, वाइट के पास एक क्वीन एक्स्ट्रा है बट ब्लैक के पास दो बिशप्स है और तीन पॉन्स है, uh, जो कि एक काफ़ी बैलेंस्ड है। अगर हम मैथमेटिकली भी काउंट करें तो ब्लैक के पास दो बिशप जो कि है सिक्स पॉइंट्स और तीन पॉइंट्स जो कि है three points, which is equal to nine points queen के अगर कंपैरिजन हम करें तो। सो, इसीलिए ये पोजीशन मटेरियली तो काफ़ी बैलेंस्ड है, बट Sasikiran जी ने जो क्वीन सैक दिया है वो ये देख के दिया है कि ये दोनों जो बिशप्स है वो एक फोर्ट्रेस क्रिएट कर सकते हैं, जिसके बाद ब्लैक चाह कितना भी अगर ट्राई भी करे तो भी पेनिट्रेट ब्लैक के पोजीशन में नहीं कर सकता है वाइट। सो, इसीलिए क्वीन सी फाइव खेला वाइट ने। एटली उन्होंने सोचा कि एटलीस्ट एक पॉन तो मारे, but bishop A four, queen into B four और बिशप बी फाइव।
Sasikiran जी ने जो ये स्ट्रैटेजी खेली है कि बिशप बी फाइव पे रखा और पॉन ए सिक्स पे है। सो ये जो दोनों बिशप और पॉन्स है एक दूसरे को काफ़ी अच्छे कंपनी देते हैं और ये कंपनी याद रखने जैसी, ये जो स्ट्रैटेजी है वो याद रखने जैसी है कि कभी भी अगर आपको आपका बिशप स्टेबल रखना है तो पॉन के सपोर्ट में रखिए, क्योंकि दोनों एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते रहेंगे और डिफेंड करते रहेंगे। So bishop B five, king B one, king G eight, bishop F six. और इधर Sasikiran जी ने और एक प्लान किया कि उनका बिशप जो था जी सेवन पे ठीक बैठा हुआ था, बट उन्होंने सोचा कि क्यों ना इस बिशप को भी बी फाइव बिशप जैसे ही प्लेस करे सो that वो स्टेबल रह सके। सो देखिए, गौर से देखिए कि कैसे वो अपने बिशप को उसी स्ट्रेटेजी का उपयोग करते हुए एकदम स्टेबल पोजीशन में लेके आते हैं। King D two, bishop G five check, king E one, bishop E three, queen D six और बिशप डी फोर। सो हम देख सकते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी फिर से, पॉन के सपोर्ट में ये बिशप और ये पॉन के सपोर्ट में ये बिशप, और ये दोनों बिशप्स काफ़ी स्टेबल है, उनको हटाया नहीं जा सकता है और वो दोनों दोनों ही बिशप्स दो इंपॉर्टेंट पॉन्स को डिफेंड कर रहे हैं। बी फोर खेला, किंग जी सेवन। और एक चीज़ और नोटिस करने जैसे है कि ये जो दोनों बिशप्स है ये वाइट के किंग की एंट्री स्क्वायर्स रोक रहे हैं, आ, बहुत अच्छे डायगोनल्स कवर कर रहे हैं आ, दोनों बिशप्स, और वाइट का जो किंग है वो कभी भी ब्लैक के टेरिटरी में आ नहीं पाएगा। सो, ये एक काइंड ऑफ फोर्ट्रेस है। और जब उन्होंने क्वीन सैक दिया था Sasikiran जी ने, तो ये इमेजिन किया था कि दोनों बिशप इस तरह से बिठा सकते हैं वो, सो that white के किंग को एंट्री भी ना मिले और एक फोर्ट्रेस क्रिएट हो जाए। सो, ये फोर्ट्रेस है जिसकी मैं बात कर रहा था कि क्वीन सेक्रीफाइस देके ऐसा फोर्ट्रेस जो उन्होंने क्रिएट किया, ये काफ़ी एक क्रिएटिव चीज़ है और बहुत रेयरली ऐसा देखने को मिलता है कि एक फोर्ट्रेस के लिए हम एक क्वीन सेक्रीफाइस दे सके। सो, गेम आगे मूव्स खेले दोनों प्लेयर्स, बट पोजीशन में प्रोग्रेस नहीं हुआ। सो, हम स्किप कर सकते हैं और लास्ट पोजीशन तक रीच करते हैं जहाँ पे दोनों ही प्लेयर्स ने एग्री ड्रॉ किया। King D two, bishop A one, H three, H four, queen E seven, pawn पे अटैक करते हुए, बट ब्लैक ने खेला bishop C six, counter attack G two pawn पे, queen into H four, bishop into G two, queen G three, bishop B seven, H four, bishop D four. ये बिशप को फिर से सेफ गार्ड कर दिया। H five, bishop C six और ये बिशप फिर से बी फाइव पे आ जाएगा जो कि उसका बेस्ट पोजीशन है पॉन के सपोर्ट में। H six check, king H seven, queen F six, king into H six, queen into F seven. So कुछ पॉन्स एक्सचेंज हुए, इनफैक्ट वाइट ने दोनों पॉन्स एक्सचेंज कर दिए किंग साइड के, बट अभी भी ये जो दोनों बिशप्स है ये काफ़ी सॉलिड बैठे हुए और ये दोनों बिशप्स आराम से एक फोर्ट्रेस क्रिएट कर सकते हैं। सो इसी इसके वजह से king G five, queen E seven check के बाद king F five, queen F seven check और कुछ और मूव्स खेले दोनों players, but in the end दोनों को ही ड्रॉ एग्री करना पड़ा। वाइट को ड्रॉ एग्री करना पड़ा क्योंकि इवन दो वो क्वीन अप है बट ये फोर्ट्रेस ब्रेक नहीं कर पाएगा। सो ये जो गेम है काफ़ी ब्यूटीफुल और इंस्ट्रक्टिव गेम Sasikiran जी ने खेला है। आ, ये क्वीन सेक्रीफाइस बहुत ही क्रिएटिव है और ये जो स्ट्रेटेजी है बिशप्स को स्टेबलाइज करने की पॉन के सपोर्ट में, ये याद रखने जैसी है। हम अपने गेम्स में भी ये स्ट्रेटेजी को यूज़ कर सकते हैं। सो uh, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये गेम आ, बहुत पसंद आया हो और ज़रूर ये एनालिसिस से कुछ सीखने को मिला हो। Thank you guys, thank you friends. Next video में फिर से मिलेंगे कुछ इंटरेस्टिंग और क्रिएटिव गेम के साथ।